Hello friends, welcome to women Duniya. Pregnancy के दौरान बहुत सारी महिलाओं में anemia देखा गया है। Anemia यानी कि शरीर में खून या हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना। लगभग 80% महिलाओं में pregnancy के दौरान आयरन डिफिशिएंसी होती ही होती है। ये pregnancy में काफ़ी आम है। अगर रिपोर्ट्स में आपके हीमोग्लोबिन का लेवल 10 या 11 आ रहा हो तो इसे आप घर पर ही ट्रीट कर सकती हैं। पर अगर आपका हीमोग्लोबिन 10 से कम हो तो आपको अपना ध्यान पहले से भी ज़्यादा रखना है, क्योंकि इस कंडीशन में आपको और आपके बच्चे दोनों को रिस्क रहता है। अब हम बात करते हैं, अगर आपके शरीर में खून की कमी हो तो आपकी बॉडी में क्या-क्या अलग चेंजेस होते हैं। आपको जल्दी थकान लगती है, आपको ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी हो सकती है, या आपको कमज़ोरी रह सकती है, या मे बी प्रेग्नेंट होने के बावजूद आपको भूख कम लगती हो। आपके पैरों में सूजन भी कभी-कभी anemia को दिखाती है। तीसरी तिमाही में पैरों में सूजन रहना आम बात है, पर अगर pregnancy के दूसरे या पहले तिमाही में आपके हाथों और पैरों में सूजन रहती है तो ये शरीर में खून की कमी को दर्शाता है। इसके अलावा ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, दिन भर हल्का सरदर्द होना, ये भी शरीर में खून की कमी के लक्षण हैं। गर्भावस्था के दौरान अपने खान-पान पर ध्यान ना देने से भी anemia हो सकता है, जैसे pregnancy में अच्छे से खाना नहीं खाना, अपने मील्स को स्किप करना या एक्सेस वॉमिटिंग की वजह से खाना ना खा पाना। इसके अलावा अगर आपकी ट्विंस pregnancy है या आप मल्टीपल बेबीज कैरी कर रही हैं तो ऐसे में शरीर में हीमोग्लोबिन की ज़रूरत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और हम anemia के शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा भी कई कारण हैं anemia होने के, जैसे अगर आपको pregnancy कंसीव करने से पहले पीरियड्स में हैवी ब्लीडिंग होती हो या pregnancy कंसीव करने के पहले आपकी डाइट सही ना हो, आपके डाइट में विटामिन्स मिनरल्स की जगह जंक और स्ट्रीट फूड्स ज़्यादा हो, तो ऐसे में भी आप anemia की चपेट में आ सकती हैं। अगर आपने अपने pregnancy के सप्लीमेंट्स टाइम से ना लिए हो या आपको pregnancy के शुरुआत में ही ब्लीडिंग हो गई हो, या दूसरा कारण है आपका पहला बेबी 1 या 2 साल का हो और आपने दूसरा बेबी कंसीव कर लिया हो, ऐसे में भी शरीर में खून की कमी हो जाती है। ये काफ़ी आम बात है। आइए अब हम जानते हैं कि हमें कैसे पता चलता है कि हमारे शरीर में खून की कमी है। Pregnancy में हम रूटीन ब्लड टेस्ट करवाते हैं, जो कि हमें हर ट्राइमेस्टर में डॉक्टर करवाने की सलाह देते हैं। उसी टेस्ट से हमें बॉडी में हीमोग्लोबिन के लेवल का पता चलता है। अगर आपको पता हो कि आपके शरीर में खून की कमी है तो उसे दूर करने के लिए कुछ उपाय आप घर पर भी अपना सकती हैं। अपने खान-पान में थोड़ा बदलाव करके आपको अपने खान-पान में बीटरूट, बनाना, एप्पल या गर्म दूध के साथ खजूर का सेवन कर सकती हैं। इसके साथ ही फ्रेश लीफी वेजिटेबल, अनार, रेड मीट, फिश और विटामिन सी के सेवन से भी खून की कमी दूर होती है। आगे इस वीडियो में हम जानने वाले हैं pregnancy के दौरान शरीर में आयरन एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए और pregnancy में महिला को anemia होने से pregnancy में क्या रिस्क रह सकता है। पर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको pregnancy और parenting से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती है। सबसे पहले तो आपको अपनी कोई भी रूटीन टेस्ट मिस नहीं करनी है। दूसरी ज़रूरी बात है, सेकेंड ट्राइमेस्टर से आपको आयरन के टैबलेट्स या सिरप लेने शुरू कर देने हैं। साथ ही एक बात का ध्यान खास कर रखें कि iron tablet के बाद तुरंत से कभी भी दूध या दूध के प्रोडक्ट का सेवन ना करें। आयरन के सप्लीमेंट के बाद मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट लेने से शरीर में आयरन का एब्जॉर्प्शन बहुत ही स्लो हो जाता है। इसके जगह आप आयरन के सप्लीमेंट के साथ विटामिन सी यानी कि नींबू, संतरा या आंवला का सेवन कर सकती हैं। iron supplement के बाद विटामिन सी का सेवन करने से शरीर में आयरन एब्जॉर्प्शन फास्ट हो जाता है। आखिरी टिप है, आपको अपने प्रीनेटल सप्लीमेंट्स स्पेशली आयरन के सप्लीमेंट्स को बिल्कुल मिस नहीं करना है अगर आपको anemia की प्रॉब्लम है तो, स्पेशली तब जब आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा 10 से कम हो। अब हम जानते हैं एक ऐसी प्रेग्नेंट महिला जिसके शरीर में खून 10 से काफ़ी कम हो, लेट्स से 6, 7 और 8 हो, उन्हें pregnancy में anemia की वजह से क्या रिस्क हो सकता है। सबसे पहला रिस्क है कि उनकी डिलीवरी समय से पहले हो सकती है। दूसरा रिस्क है आपके बेबी में भी खून की कमी हो सकती है। तीसरा रिस्क है, हो सकता है आपके बच्चे का बर्थ वेट भी नॉर्मल बेबी से कम हो। प्रेग्नेंट महिला को अगर सीवियर anemia है तो इस केस में मैटरनल डेथ भी हो सकती है due to heavy bleeding during pregnancy. दूसरा major risk severe anemic patients को ये हो सकता है कि उनके बेबी के ब्रेन डेवलपमेंट में कुछ कमी रह जाए। हो सकता है आपका बच्चा सुस्त या लो आईक्यू के साथ पैदा हो। That's all for this video. अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपके शरीर में भी हीमोग्लोबिन कम है तो इस वीडियो से आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी, क्योंकि यहाँ मैंने अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया है। जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मेरे शरीर में भी हीमोग्लोबिन की मात्रा काफ़ी कम थी और इस वीडियो में बताए गए तरीकों से ही मैंने अपने बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा सही की and that results with a healthy baby of 3 K G via normal delivery. अगर आप मेरे बेबी की एक्टिविटीज़ देखना चाहते हैं तो उसके यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उसके चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.